इंडिया दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन चुकी है।
आ, ये बात तो <laughs> मुझे पता नहीं थी, ये तो आपने मुझे बताई है।
को 8000 किलोमीटर जो है उसकी ऑपरेशनल रेंज है।
इसको तो मैं China किलर कहता हूँ। इसको
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात करें कैसे भारत ने agni 5 nuclear capable missile का लॉन्च किया है और इसकी रेंज 5000 किलोमीटर है, पर चीन के मुताबिक इसकी रेंज 8000 किलोमीटर तक है। मतलब कि चीन के सारे हिस्से इस मिसाइल के अंदर आ जाते हैं और चीन का कहना है कि भारत ने इस मिसाइल का रेंज कम करके बताया है। तो Pak media आज इसके बारे में बात करें। Pak media कह रहा है कि भारत को अगर चीन पे ही हमला करना होता तो वो इसकी रेंज इतनी हाई क्यों रखते, तो भारत का कोई अलग इरादा लगता है क्योंकि इस मिसाइल का रेंज अंटार्कटिका तक जाता है। तो Pak media आज इस पे बात कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
इंडिया जितना मर्जी वो मतलब टेक्नोलॉजी अपनी तरफ से बनाने की कोशिश करे, वो China को डिफीट नहीं कर सकता। उसको डिफेंड करने के लिए उनको पावर चाहिए। China के पास वो पावर है। इसे टेक्नोलॉजी का दौर है आजकल। आजकल आपने हराना है तो टेक्नोलॉजी आपके पास होनी चाहिए, ठीक है।
तो टेक्नोलॉजी तो इंडिया के पास भी बहुत है।
विदाउट
इंडिया दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन चुकी है और अगर China के साथ हम कंपैरिजन करें तो ठीक है China आगे है, लेकिन इंडिया भी कम नहीं है।
आ, ये बात तो <laughs> मुझे पता नहीं थी, ये तो आपने मुझे बताई है कि देखिए ये बात तो बातें ही हैं, लेकिन इन फ्यूचर ये फ्यूचर बताएगा कि देखिए कौन आगे है और कौन पीछे है। और हमें पता है कि जी China जिंदाबाद है, मेड इन China. मैंने आपको बताया कि हर चीज़ आने वाले वक्त में मेड इन
आपने इस वक्त China के कपड़े पहने हुए, इसलिए लगता है आप China की फुल ऑन साइड ले रहे हैं।
<laughs> नहीं बाजी, सारा कुछ China से नहीं है, मतलब कुछ मेरे अपने भी कपड़े हैं पाकिस्तानी है, लेकिन वो मैं कि China क्योंकि हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं और उन्होंने pakistan को हमेशा सपोर्ट किया, इसलिए मैं China की सपोर्ट सिर्फ इस बात से सपोर्ट नहीं कर रहा कि उन्होंने pakistan को सपोर्ट किया, टेक्नोलॉजी के लिहाज से वो आगे हैं, ये कोई इसको कोई रद्द नहीं कर सकता कि जी वो ऐसा नहीं है।
agni 5 missile का तजर्बा सुना है, ये कोई इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल लॉन्च कर दिया, को 8000 किलोमीटर जो है उसकी ऑपरेशनल रेंज है।
इसको तो मैं China किलर कहता हूँ। इसको मे, मेरा नाम है, ऐसा कुछ नाम गवर्नमेंट का नहीं, मेरा नाम है China किलर। ये मिसाइल ने China की नींद उड़ाई। वो डोंगफाई जो चक्कर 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 काट रहा था, वो चक्कर काटते रह के मिसाइल का टेस्ट हो गया। बट 5500 में कोई गला गली कोचा मोहल्ला, कोई भी दर्ख और कोई भी व्यक्ति China का रेंज से बाहर नहीं है। बेसिकली देखिए, सीधा सीधा बोले तो इस इस निशान, इस मिसाइल का परीक्षण करने का मतलब है China को एक सीधा साधा और बहुत क्लियर मैसेज है ना, वो मिसाइल चले गए। और ये आप चेक करिएगा, MRIV with ICBM nuclear capable, 1500 kilo का पेलोड बहुत ज्यादा होता है, with MRV is force multiplier MRIV के साथ। There were the only fourth country in the world to have this. अभी यूएस के पास है, टाइम टेस्टेड है, Russian missiles they are number one, China claim करता उनके पास है, अब उम्मीद है वो चलता भी होगा। और एक हमारे पास है हंड्रेड परसेंट चलता है, क्योंकि इसकी जो ट्रायल्स है ये ओपन फोरम है और कई सालों से हो रही है। और काफी लोगों के जो हमारे दोस्त भी है और बहुत ज्यादा करीबी दोस्त भी है, उनके सैटेलाइट वेटेलाइट भी नजर रखते हैं, तो उनको भी ये पता, हाँ ये मिसाइल China चाइनीज के खिलौने की तरह नहीं है, चले चले ना चले ना चले, ये ये कहानी है चीमा साहब। तो मिसाइल बिल्कुल चलती है और China की नींदें उड़ गई हैं, उड़नी भी चाहिए।
इंटरकॉन्टिनेंटल की क्या जरूरत रह गई फिर, वो तो साथ बैठा हुआ है। तो इंटरकॉन्टिनेंटल इतना बड़ा 8000 किलोमीटर की रेंज, जो कि उसका जो रेडियस है वो तो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया जाता है, अफ्रीका सारा कवर करता है, यूरोप कवर करता है, रशिया का सारा एरिया कवर करता है, ऊपर आर्कटिक तक जाता है। तो ये कौन सा भाई अमन आप आर्कटिक तक मिसाइल फेंक के करने वाले हैं और नीचे पूरे इंडियन ओशन में नीचे अंटार्कटिका तक भी जा रहा है। सुमित भाई, तो इसको तो जरा एक्सप्लेन करें, is this really for security या इज दिस फॉर प्रेस्टीज के हम ये कहें यार ਅਸੀਂ भी बना सकते हैं, सानू भी। और जो जैसे बहुत सारे हैं हमारे गांव में बहुत सारे लोग गाड़ियां जो है ना, लड़के, वो कई लोग ऐसे होते हैं जो शो ऑफ करने के लिए चीजें लेते हैं। इज दिस शो ऑफ, ठीक है, या कि वाकई जरूरत है इसकी आप समझते हैं?
देखिए
क्योंकि आप बीजिंग शीजिंग तो क्रॉस आर्कटिक एंड अंटार्कटिक पे कौन सा आपको दुश्मन बैठा हुआ है?
देखिए, जो China का कुछ ऊपर का एरिया जो मंगोलिया से लगता है और बिल्कुल नॉर्थर्न ऊपर का साइड ले लीजिए, उसमें China को लगता था कि वहाँ इंडियन मिसाइल्स की रेंज नहीं है। वैसे भी when we are a nuclear triad, nuclear triad जो अभी है, जो हमारे पास K four missile with I N S Arihant है, which is a nuclear powered submarine, उसमें जब हम के फोर मिसाइल लगाते हैं तो उसकी रेंज बाईस सौ किलोमीटर हो जाती है। Now even from sea we can launch, and, and that is, uh, uh, you know nuclear capable also. K4 is nuclear capable, Kalam 4. और ये जो agni 5 है ये भी सबमरीन से लॉन्च हो सकती है, आपको जान के बड़ी खुश होगी, सबमरीन से ये भी लॉन्च हो सकती है। अब आप मुझे बताइए, nuclear powered submarine with K4 can hit China deep into the Chinese territory, and now from the land also we can hit China deep. और उनको रोकना, उनको रोकना किसी भी मिसाइल सिस्टम के लिए when it's in termination phase almost impossible होता है, क्योंकि मैक 24 की स्पीड है। मैक 24 पे किसी चीज को भी इंटरसेप्ट करना बहुत आसान नहीं होता। ब्लैक अब इतना ये इतना जबरदस्त रात को लॉन्च हुआ कि लोगों ने फोटो खींच के डाल दी, तो चीनियों को जिसको दिखाना था वो दिख गई, म्यांमार की न्यूज एजेंसी ने डाल दी है, तो ये हमने दिखा दिया।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो जिस बंदे ने कहा कि चीन की इकोनॉमी बहुत ही बड़ी है और चीन टेक्नोलॉजी में बहुत ही आगे है और भारत उसका मुकाबला नहीं कर सकता, तो उसे तो ये चीज़ पता नहीं थी कि भारत की इकोनॉमी कितनी बड़ी है और भारत टेक्नोलॉजी में कितना आगे बढ़ चुका है। तो इस बंदे के किसी बयान के ऊपर कुछ बोल के कोई फ़ायदा नहीं। और सुमित भाई ने एक चीज़ सही कही कि इस मिसाइल की जो स्पीड है, इस मिसाइल को चीन आसानी से रोक नहीं पाएगा। और चीन का जो मिसाइल सिस्टम है जो pakistan ने खरीद के रखा है, उसकी कैपेबिलिटी तब पता चल गई थी जब भारत का एक मिसाइल pakistan में गिरा था। और कुछ लोग ये कह रहे थे कि चीन का जो एंटी मिसाइल सिस्टम है वो भारत के मिसाइल को पकड़ नहीं पाया और इसीलिए भारत का मिसाइल pakistan के इतने अंदर जाके गिरा। तो ये तो चीन के एंटी मिसाइल सिस्टम की औकात है। तो भारत के agni 5 missile को चीन का एंटी मिसाइल सिस्टम पकड़ नहीं सकता। और pakistan ने जो कहा है कि इस मिसाइल की रेंज इतनी ज़्यादा क्यों है और ये मिसाइल तो अंटार्कटिका तक भी हमला कर सकता है, तो इस मिसाइल की रेंज इसलिए इतनी ज़्यादा है क्योंकि किसी भी चीज़ की कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। और भारत की कैपेबिलिटी है लॉन्ग रेंज मिसाइल बनाने की, तो इसलिए भारत ने ये मिसाइल बनाई है। और भारत जल्द अग्नि 6 मिसाइल भी बनाएगा जिसकी रेंज इससे भी ज़्यादा होगी। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि अग्नि मिसाइल भारत के लिए बहुत ही अच्छी है, क्योंकि इससे चीन को भी पता चल गया कि वो भारत से अगर पंगा लेगा तो चीन के हिस्से भी भारत के हमले के अंदर आ सकते हैं। तो ये भारत के लिए बहुत ही अच्छा मिसाइल है और भारत जल्द ही अग्नि 6 का भी टेस्टिंग करेगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.